Hello viewers, welcome to my YouTube channel food and fitness. मैं हूं किरण। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डेंगू बुखार से बचाव के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि आजकल डेंगू बुखार फैल रहा है। अपने घुटनों से पैर के पंजों तक नारियल का तेल लगाएं। यह एक एंटीबायोटिक परत की तरह सुबह और शाम तक काम करता है। डेंगू का मच्छर घुटनों तक की ऊंचाई से ज़्यादा नहीं उड़ सकता। किसी को डेंगू हो गया हो तो हरी इलायची के दानों को मुंह में दोनों तरफ रखें। ख्याल रहे कि इन दानों को चबाए नहीं, सिर्फ इन्हें मुंह में रखने से ही खून के कण और प्लेटलेट्स तुरंत ही बढ़ जाती हैं। वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब के साथ एक घंटी है जिसे प्रेस करें ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, डेंगू का वायरस देश के महानगरों में प्रकोप फैलता जा रहा है। ऐसे में यह जानना जरूरी है कि इससे बचने के लिए क्या करें। नंबर एक, प्राय डेंगू का मच्छर दिन के समय काटता है, इसलिए दिन में मच्छरों के काटने से खुद को बचाएं। नंबर दो, बारिश के दिनों में फुल टी शर्ट पहनें, पाँवों में जूते जरूर पहनें, बॉडी को कहीं से भी खुला ना छोड़ें। नंबर तीन, घर के आसपास या घर के अंदर पानी नहीं जमा होने दें। कूलर, गमले, टायर इत्यादि में जमा पानी को तुरंत बाहर निकाल दें। नंबर चार, कूलर में यदि पानी है तो इसमें किरासन तेल डालें जिससे मच्छर नहीं पनपे। नंबर पाँच, मच्छरदानी का प्रयोग करें, मच्छरों को दूर करें। नंबर छः, पानी की टैंकियों को सही तरीके से ढककर रखें। नंबर सात, यदि आपको डेंगू हो गया है तो ये परहेज करते रहें जिससे आपकी बॉडी का वायरस दूसरों तक ना पहुंचे। नंबर आठ, सबसे पहले नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें और खून में प्लेटलेट्स की जांच करवा लें। नंबर नौ, उपचार का मुख्य तरीका सहायक चिकित्सा देना ही है। रोगी को लगातार पानी देते रहें, नहीं तो बॉडी में पानी की कमी हो सकती है। नंबर दस, रोगी के खून में यदि प्लेटलेट्स की संख्या बहुत कम हो गई है या फिर रक्त स्राव शुरू हो गया है तो खून चढ़ाना पड़ सकता है। नंबर ग्यारह, डेंगू होने पर खुद कोई दवा ना लें, क्योंकि यदि आपने गलती से कोई भी दवा ले ली तो रक्त स्राव बढ़ सकता है। नंबर बारह, साधारण पैरासीटामोल रोगी को देने में कोई हर्ज नहीं है।
फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया है डेंगू बुखार से बचने के उपाय। फ्रेंड्स, मेरी आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिन लोगों को डेंगू या साधारण बुखार के कारण प्लेटलेट्स कम हो चुके हैं उनका आपकी वजह से भला हो सके। Okay, bye bye. एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप अपनी इंग्लिश की वर्ड पावर को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को विजिट करना ना भूलें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।